हलो एवरिवन आज हम गेहु के आटे के पीजा बनाएंगे और ये गेहु के आटे के पीजा हम प्रैमिला मासी से बनाना सिखेंगे बच्चों का तो फैवरेट होता है पीजा और मैदे के पीजा खाने से अक्सर बच्चों को पेट डर्स का सामना करना पड़ता है हेल्थ भी बिगरती है वो अलग तो आज हम हेल्थी पीज़ा बनाएंगे तो चल ये शुरू करते हैं सबसे पहले हम आटा तयार करेंगे यहाँ पे हम तीन बावल गेहो का आटा लेंगे बावल हमें बहुत बड़ा नहीं लेना है मेडियम साइज का लेना है अगर आप एक कप से मेजर कर रहे हो तो ये एक कप से थोड़ा सा आटा ज्यादा लिज़ेगा अब यहाँ पे हम एक कटोरी में एक बड़े चमच तेल लेंगे उसमें तीन बावल आटे के हिसाब से यहाँ पे हम तीन चमच एक्टिविस्ट लेंगे आपको कोई भी प्रोविजन स्टोर से मिल जाएगी जानकि एक बावल के हिसाब से हम एक चम्मच इस्ट लेंगे तेल में मिला देंगे और नमक टेस्ट्स के हिसाब से तेली, इस्ट और नमक को अच्छे से मिला देंगे और आटे में हुँँ आड़ कर लेंगे और कट्टोनी को पाणी से साफ कर लेंगे और आटे में आड़ कर लेंगे ताकि कोई बीस्ट रहे ना अभी गुनगुने पाणी से आटे को तयार कर लेंगे पाणी हम थोड़ा थोड़ा आड़ करेंगे यहाँ पे हम रोटी जैसा सौफ्ट आटा तयार कर लेंगे बाणी आटे के हिसाब से यहाँ पे हम चार मीडियम साइज के पीज़ा बनाएंगे अभी आप लोगों को मन में सवाल होगा कि प्रैमिला मासी आकिर है कौन वो मेरे हस्पेंड आकास की मौसी है जो यूएस में रहते हैं अभी वो इंडिया आये हुए थे और वो बहुत ही अच्छा पीज़ा बनाते हैं तो हमने सोचा कि उनसे पीज़ा ही सीख ले मासी के गर जब भी महमान आते है तो वो पीज़ा खाने के फरमाईश करते हैं और एक मज़े की बात बताओ प्रैमिला मासी दस दिन की बाद आज ही होस्पिटल से डिस्चार्ज होके आये हैं और यहर से भी ज्यादा एज में व यह देखें आटे को नीड करते हुए भी यह अच्छे से फूलने लगा है और काफी हलका भी हो गया है अब हम एक बेकिंग ट्रे में बटर और थोड़ा से तील को अच्छे से लगा देंगे एट को अच्छे से ग्रिस कर लेंगे पिज़ा जो है हमारा नीचे से चिपके न और एक बड़ी लूईले के बेकिंग ट्रे की साइस के जितना हम बेल लेंगे बेस को आप मोटा या पतला आप जैसा रखना चाहो ऐसा रख सकते हो इसकी थिकनेस देखिए मैंने इतनी रखी है अब भी ये और फूलेगा अभी बेकिंग ट्रेमर रख देंगे अभी दूसरा भी तयार कर लेते हैं अभी बेकिंग ट्रे में बेस रेडिक कर लिया है और इसे हम 7-8 अवर्स के लिए डख के रहने देंगे ताकि आटा अच्छे से फर्मेंट हो जाए आप चाहो तो इसे ओवर्णाइट भी छोड़ सकते हैं हमने आटे को ओवर्णाइट छोड़ा था अभी दूसरे दिन हम पीजा की टॉपिंग के लिए वेजिस तयार कर लेते हैं तो यहाँ पर मैंने ओनियन लिए शेप में काट लूँगी में इसे आप अपने पसंद के इस सबसे कोई भी शेप में काट सकते हो ग्रीन कैप्सिकम को भी में स्क्वेयर में ही कट करूँगी टमाटर लेंगे यहाँ द्यान रहे कि टमाटर के भीज baru को हमें हटाल देना है यलो पेपर लेंगे आप अपने पसंद के हिसबसे वेजीटेबल को ले सकते हो रेड पेपर भी लेंगी यहाँ पर में रेड पेपर को भी काट लेंगे आप olives, mushroom, broccoli, paneer ऐसी topping का भी यूज़ कर सकते हो आप तो यहाँ पे हम oven को preheat होने के लिए रख देंगे और यहाँ पे मैंने कम height वाली stand ली है यहाँ पे micro oven convention mode का यूज़ कर लेंगे 180 degree पे 10 minute के लिए इसे preheat होने के लिए रख देंगे तो अभी pizza बनाने के लिए baking tray में उन्हें जो base ready किया था वो अच्छे से ferment हो गया है अभी pizza base की side में हम butter लगा देंगे बाद में हम pizza sauce लगा देंगे यह homemade pizza sauce है अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो मुझे comment करके ज़रूर बताना अभी इस पर थोड़ा से tomato ketchup लगा देंगे और सबकी फैवरेट चीज को हम ग्रेट करके लगा देंगे आप चीज की quantity को कम या ज्यादा यूज कर सकते हो ज्यादा तर pizza में ज्यादा यूज होता है यहाँ पर mozzarella चीज का यूज करेंगे हम और उपर vegetable की अपने मंचा ही topping लगा देंगे और उपर से थोड़ा प्रोसेस चीज लगा देंगे इससे टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा ओवन भी प्रिहिट हो गया है तो pizza को हम बेक करने के लिए रख देंगे फिर से हम convention mode का यूज करेंगे 180 डिग्री पे 20 मिनिट के लिए pizza को हम बेक कर लेंगे 20 मिनिट में अभी भी साड़े 3 मिनिट बाकी है और हम pizza को चेक कर रहे थे तो यह अच्छे से हो गया है अभी इस पे गार्डिक पावडर औरेगानो और चिली फ्लेक्स डाल जेंगे पीजा जब गरम हो तभी डल्दी से हबस को डाल दीजेगा नहीं तो ठंडा होने के बाद वो फ्लेवर नहीं आएगा ऐसे तो पीजा को ऐसे ही खाते है पर हमारे यहाँ नीचे की और से थोड़ा सा क्रिस्पी पसंद है तो नॉनस्टिक तवे पे हम बटर लगा देंगे और थोड़ा सा क्रिस्पी कर लेंगे अगर ओटी जी ओवन होता है तो अलग से क्रिस्पी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है यह प्रोवेव में कन्वेंशन मोड में किया है हमने तो नीचे की और से ज्यादा क्रिस्पी नहीं होता है अबी डेड़ या दो मिनिट के बाद पीजा को हम कट कर लेंगे यह देखे बहुत ही डिलिशियस पीजा बनके तयार है आप गेहू के आटे के पीजा बना के बच्चों को खिला सकते हो बहुत ही यम्मी बनता है और यह हल्दी पीजा है और घर के बने हुए उपर से गे हुखे आटेके तो बच्चे तो पसंद करेगे ही आप भी पसंद करोगे बहुती टेस्टी पीज़ा बनते हैं आप ट्राई जरुर करना सबने पीजा को बहुत ही एंजोई किया है यहाँ पे और सबको टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगा एंड स्पेशल थैंक्स टू प्रैमिलामा से